सो हलो दोस्तों कैसे हैं आप सुब आपका स्वागत है एक और इंफोमेशन वीडियो में जैपूर सादलपूर और जैपूर लुआरू पैसेंजर का किया विस्तार अब जैपूर से गुगा मैडी के लिए मिलेगी सीधी ट्रेन सर्विस कब से विस्तार किया जा रहा है किस कि स्टेशनों पर इस टोपिज रहने वाले हैं या टाइमिंग रहने वाली डिटेल में बात करने वाले हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक लाइक जरू करते हैं इस वीडियो को इस्टार्ट ट्रेन नमबर 09603 & 04 जैपूर लुआरू जैपूर पैसेंजर यह ट्रेन अभी जैपूर लुआरू के बीच चलती है वर 11 मैसे हाँ जी आपने सही सुना 11 तारीक से इस ट्रेन का विश्तार बटिंडा तक कर दिया गया है 11 मैसे यह ट्रेन जैपूर से बटिंडा के बीच अपनी सर्विस performing कर देगी जैपूर से लुआरू इसकी जैपुर बटिंडा के लिए रात 9.30 पर या दस मिन्ट के इसर बैतिंडा के लिए रात 11.55 पर ये बटिंडा। अभी ये लुआरू से सुबह 11.25 पर जैपुरू के लिए रवाना होती है पर विस्तार होने के बाद लुआरू से सुबह 9.25 पर रवाना होगी लुआरू बटिंडा के बीच रामपुरा बेरी, सादलपुर, सिद्मुक, अनूप सेर, तैसिल बादरा, हुगा मेडी, नोहर, इलनाबाद, टीवी, अनुमानगट, संगरिया, मंडी डबवाली, संगट ये इसके स्टोबिज होने वाले हैं ट्रेन होने वाली है, ट्रेन नमबर 096, 05, 06, जैपुर, सादलपुर, जैपुर पैसंजर, ये ट्रेन अभी जैपुर, सादलपुर के बीच चलती है पर 12 माई से ये ट्रेन जैपुर, सिरी, गंगनगर के बीच अपनी सर्विस देना सुरू करेगी जैपुर, सादलपुर के बीच इसकी टाइमिंग से पहले वाली रहने वाली है, सादलपुर से ये रात 7, 10 पर रवाना होगी हनुमानगट रात 10, 40 पर पहुंचेगी, यह इसका 30 मिंट का इस्टोबिज रहेगा, क्योंकि यहाँ पर लोको रिवरसल होगा रात 11, 10 पर हनुमानगट से रवाना होकर रात 12 बज के 35 म्ट पर येस सिरी गंगानगर के बीच इसकी टाइमिंग से हम पहले वाली रहेगी सादलपूर शिरी गंगानगर के बीच सिदमुक, अनुप सेर, तैसिल बादरा गुगा मेडी, नोहर, इलिनाबाद टीवी, अनुमानगड टाउन अनुमानगड सादूल सेर ये इस्टोबिज रहेंगे दोनों ये ट्रेन अपनी डेली सर्विस प्रोवाइड करने वाली है और ये न्यूज सुनकर आपको कैसा लागए मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताना वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को भी ओल पर प्रैस कर दीजिए मिलते हैं एक और इंट्रेसिंग जूस्फुल इंफर्मेशन वीडियो एक साथ तब तक के लिए जैन वंदे मात्रम